हेलो एवरिवन मैं वंधना आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने यूटूब चैनल इंडियन फूडी फूडी पर आज मैं आपके सामने लेकर आई हूँ एक नई रेसिपी यह है राजमा और चावल की रेसिपी जो की खाने में बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है किसी को भी इसको देखकर उसके मुँ में पानी आ जाएगा राजमा और चावल खाने में बहुत ही अच्छा होता है राजमे में कैल्शियम प्रोटीन और बहुत से ऐसे पोसकत तुपाये जाते हैं जो हमारे शरीर के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं और साथी में मैंने जीरा राजमा जो होता है थोड़ा सा पचने में भारी होता है तो मैंने इस वीडियो में आपको बताया कि किस तरीके से राजमा आप घर पर बनाएं जो आसानी से पच सके इस रेसिपी में मैंने आपको बताया है और इसी के साथ हमने आपर दिया है जीरा राइस इसमें अ जीरा राइस बनाना शुरू करते हैं यह रेसिपी बनाने से पहले मेरी आप से रिक्वेस्ट रहे कि प्लीज मेरे चैनल इंडियन फुटी-फुटी को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूले तो चलिए शुरू करते हैं राजमा बनाने के लिए हमने यहां पर एक बड करके रात बाका बनाने के इनको राजमा के अच्छी नहीं बनती है तो ध्यान रखें कि राजमा और छू緦े हमेशा बीवोकर ही 1 इसी तरीके से बनाते हैई तो काफि हेल्दी भी रहती है यह देखिए यहां पर हमने रजमे को आपने बीगो करके ले लिया है थेखिए राजमे हमारे बहुत 얇च्छे से लिया है अब हम इनको बॉयल करेंगे ऐसके लिए हम जों जाक वगएरा रहता है वह निकल आ één और हम इसको निकाल देंगे कि देखे पानी में वाइल आ चुका है और ये साइट से देख रहे हैं वाइट कलर का ये ज़ाग बन रहा है इसको हमें निकाल देना है क्योंकि ये हमारे लिए हार्मफुल होता है इसको हम जब खा लेते हैं तो ये हमारे अंदर यूरिक एसिट को बढ़ा देता है जिसके इस कारण हमें आगे चलके गाउट की यानि गढ़िया की समस्या होती है तो जब भी राजमा छोले या दाल बगएरा बनाएं तो इस तरीके का जो जाग उपर आता है उसको निकालने के बाद ही आप इनको प्र सु儿 जो सूद आता है वह भी काफी अच्छा आता है कुछ लोगों को राजमा पसंद नहीं होता है जब मूम की डाल के साथ में इसको बनाते है तो उसका सुचत विल्कुल अलगाता है बच्चे बहुत ज़्दा प्रेम से खा लेते हैं आप हम इसको इसमें एड़ करते है आप चाहें तो मून की डाल की जगए पर एक आलू बगएरा इस्तमाल कर सकते हैं उसे भी हमारे राजमे का भी फ्लेवर आता है बनने के बाद बहुत ही अच्छा आता है दाल डालने के बाद हम इसमें डाल देंगे ये एक टी स्पून हल्दी पाउडर और उसी के साथ हम इसमें डाल देंगे एक टी स्पून ये नमा सारी ज्योंक अच्छे से मिक्स करेंगे अब हम इनको प्रेशर कूप करेंगे, इसके लिए इसको हम कवर कर देंगे, ध्यान रखें कि राजमे से 4-5 गुना पानी ही डालिएगा, नहीं तो राजमा नीचे लग जाएंगे, और सबसी हमारी खराब हो जाएगी, अब कर दिया है, अब हम इसको प्रेशर कूप होने देंगे, अब हम इसमें 4-5 सीटी आने देंगे, फैली सीटी हम लगाएंगे, फाइब लियम पर उसके बाद गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे, और 4-5 सीटी आने देंगे ताकि हमारा राजमा आच्छे से कूप हो जाए, जब तक राजमा हमारा बॉयल हो रहा है उसके लिए हम मसाले की तयारी कर लेते हैं मसाले के लिए हमने यहाँ पर यह चार मीडियम साइस के टमाटर लिये हैं इनको हम बॉयल कर लेंगे उसके बाद हम इनकी प्योरी तयार करेंगे और उसी के साथ हमने यहाँ पर यह तीन भी ले लिया है और एक इंच अद्रक का टोड़ा भी ले लिया है अब इन सारी चीजों को पीस करके हम इसका एक पेस्ट तयार करेंगे यह देखिए पेस्ट हमारा रेडी हो चुका है अब हम इसको एक कटोरी में निकाल लेंगे हमने जो चार टमाटा लिये थे वो अच्छे से हमने बॉयल कर लिये हैं यह देखिए इनका छिलका हट चुका है अब हम इनको ठंडा कर लेंगे और मिक्सी के ग्राइडिंग जार में डाल करके इनकी प्यूरी तयार कर लेंगे आप चाहें तो प्यूरी को आप छान करके भी क्योंकि छान के जब इस्तमाल करते हैं तो इसके छिलके वगरा यह निकल जाते हैं और इसके अंदर का वीज भी निकल जाता है उससे हमारी ग्रेवी काफी हेल्दी और काफी टेस्टी और देखने में बहुत ही ज़्यादा स्मूध बन करके तयार होती है लाजमा हमारे टेज पत्ते तेज पत्ते हमारे बलका से फ्राइब हो चुके है इसी के साथ हम यसमें डाल देंगे यह हम शाहि जीरा यहां से इस्तमाल कर रहे हैं आपके पास जो भी जीरा हो आप वह डाल सकते है लेकिन शाहि जीरे का स्वाथ बहुत ही अच्छा लगता है इसको इसमे तो खुआ हम आईपा ईसी के साथ इसमें हम सूपक वही दो लालमीर्च और यह एक इंच ढटीनी का टुकडा एड de और एक ये साबुत इलाइची मसाले वाली हम आएक कर रहे हैं इसमें इसका स्वाद और खुश्बू बहुत अच्छी लगती है अब हम इसमें एक छोटा सा टुकड़ा ये जाविच्री का डाल देंगे इसी के साथ हम यहां पर डाल देंगे आठ से दस काली मिर्च और दो ये हरी इलाइची खड़े मसाले थोड़े से फ्राई हो चुके हैं अब हम इसमें डाल देंगे ये बारी कटा हुआ प्यास और इसी के साथ हम डाल देंगे इसमें हमने दो हरी मिर्च तरीके से तोड़ करके ले ली है अब मिनको थोड़ा सा प्राई कर लेंगे कि देखे तीन से चार मिनट हो चुके हैं प्याज में अच्छा बॉर्डें ड्राउं कलर आ चुका है अब हमने जो प्याज की पेस्ट बनाई थी लैसन अधरब और हरी मिर्च के साथ उसको इसमें एड कर देंगे और इसको भी मच्छे से प्राई कर देंगे प्याज हमारा यहां पर बहुत ही अच्छे से गोल्डेन ब्राउन दो चुका है अब हम इसमें एड कर देंगे अपने कुछ मसाले उसके लिए हम यहां पर ले रहे हैं एक टीस्पून भर करके यह हल्दी पाउडर और इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे यह दो टीस्पू अगा की है थो यहां पर फ्राई कर लिए और लगबग से चार मिनट के लिए और हाई कर लेंगे यह देखिए लगातार चलाते हुए इस तरीके से हमने टमाटर प्याड और सारे मसालों को बहुत ही अच्छे से भून लिया है अब हम इसमें डाल देंगे यह बारी कटा हुआ धनिया यह आक्टनल है लेकिन इसी स्टेज़ पर आप इसको डाली इसमें बहुत ही अच्छा फ हम इसमें डाल देंगे यह जो राजमे हमने लिये है बॉयल करके इस तरीके से और यह देखिए राजमा हमारा बहुत ही अच्छे से बॉयल हुआ है इस तरीके से मैं आपको प्रेस करके दिखाते हूं कितने अच्छे से यह फूट रहा है भीकुल सॉक्ट राजमा हमारा ब लेंगे और एक से दो मिनट के लिए इसी तरीके से इसको फ्राइ कर लेंगे राजमा पानी में बॉइल किया था दाल वाला वो पानी अब लेंगे और आप अपनी इस सब्सी में अब इन सारी चीजों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे अब इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे नमक डालने से पहले ध्यान रखें कि हमने जब राजमे को बॉइल किया था तब भी नमक डाला था अब इसमें जो प्यास टमाटल वगयरा डाले हैं उन्हीं के इसाब से बैलेंस करके हम इसमें थोड़ा सा नमक और एड कर देंगे अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और लगबग चार से पांच मिनट टक के लिए इसको हम पकने देंगे जब तक इसमें अच्छे से बॉयल ना आ जाए हमारी सब्जी में बहुत ही अच्छे से बॉयल आ रहा है इसी स्टेज पर हम इसमें डाल देंगे यह एक टी स्पून गरम मसाला पाउडर और इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे यह एक टी स्पून भर करके हमने ली है कसूरी मेथी इसको हमने हलका सा फ्राइ करके लिया है इसको भी इसमें आड़ कर देंगे इसको डालने से बहुत एच्छी खुश्बू आ जाती है और इसका जो टेक्शर और टेस्ट आता है बिल्कुल आता है वोटेल जैसा इन सारी चीजों को हमने इच्छे से मिक्स कर दिया है अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे सबजी हमारी तयार हो चुकी है अब इसको साफ करें वाओ यह देखी कितनी अच्छी थिकनेस आई है हमा सब्सभका करें हमारी बंकरके तयार हो चुकी है सब्सक्त उसी के साथ ये दूसरी कटोरी अब पानी में हम बॉयल आने देंगे उसके बाद हम इसमें चावल डालेंगे अब इसको हम कवर कर देंगे ताकि इसमें जल्दी से बॉयल आ जाए ये देखिए पानी में बहुत ये अच्छे से बॉयल आ रहा है अब हम इसका धकन अटा देंगे और जो चावलों को आदे अच्छे से वाष्ण करके रखा था उसको इसमें डाल देंगे चावल डालने के बाद इसको बापस हम इस तरीके से कवर कर देंगे और इसको पकने देंगे 4-5 मैट हो चुके हैं हम इसका ठकन अटा करके देखेंगे ये देखे चावल हमारे लगबख कुप हो चुके हैं अब हम इसमे डाल देंगे ये फाफ टी स्पून सफेद नमख और इसी के साथ हम इसमे डाल देंगे ये आधे नीबू का रस इसको डालने से चावल हमारे खिले-खिले रहते हैं और ओवरकुप नहीं होते हैं ये देखे इस तरीके से अभी थोड़ा सा इसमें पानी है अब हम इस तरीके से इसको चला देंगे 2-3 मिट के लिए इसको और छोड़ देंगे ये देखे चार से पांच मिट बाद बाद वापे समय अपने चावलों को चेक करके देखा है इनका सारा फानी सूप चुका है अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और अपने चावलों को किसी फैले हुए बरतन में निकाल लेंगे अगर आपके चावल ज्यादा कच्चे हो तो इसी तरीके से इसी बरतन में रहने दीजिए और दुबारा से इसको कवर कर दीजिए अगर सही पके हैं तो आप किसी फैले हुए बरतन में निकाल लीजिए नहीं तो चावल आपके ओवर कुक हो जाएंगे और जीरा राइस खिले खिले नहीं बनेंगे फिरेके हमने एक प्लेट ले ली है अब हम इसमें अपने राइस निकाल लेंगे देखे कितने अच्छे खिले खिले हमारे राइस बन करके तयार हुए है अब हमने इसमें लगाना है जीरे का तड़का अब हमने गैस के उपर बड़ी कड़ाई रख ली है बड़ी कड़ाई में ही अपने जीरा राइस बनाईएगा क्योंकि जब बड़ा बरतन होगा तो चावल को फ्राई करने में हमें ज्यादा प्रॉप्लम नहीं आएगी और चावल तूटेंगे भी नहीं आसानी से वो फ्रा साही जीरा हमिया पर शाही जीरा ले रहे हैं आपके पास जो भी जीरा हो मोटा वाला वो भी आप इस्तमाल कर सकते हैं लेकिन साही जीरे का जो स्वाद आता है वो बहुत ही अच्छा आता है रेस्टोरेंट वगेरा में जो आप जीरा राइस काते हैं उसमें यही वाला पत तो चुका है आपने बंद कर देंगे और इसमें डाल देंगे अपने राइस अब बिल्कुल हलके हाथों से इनको मिक्स कर देंगे जीरा राइस बनाते हैं तो चाबल हमारे कॉपक कर रहते हैं और जीरे में काफी एच्छे से क्रण्च रहता है ये देखिए जीरा और राइस हमारे बहुत ही अच्छे से मिक्स हो चुके हैं बिल्कुल चाबल खिले खिले हुए बने हैं एक एक दाना बिल्कुल अलग है चाबल हमारे सॉफ्ट है और जीरा है हमारा क्रंची ये जीरा राइस खाने में बहुत ही इच्छा लगता है इसको जरूर ट्राइ करेगा मुझे कमेंट करके बताना बिल्कूल भी कुलिएगा कि मेरे इस वे से जैसे मैंने जीरा राइस बनाया है इस तरीके से आपने जीरा राइस बनाया तो आपको कैसा लगा यह देखिए एक एक दाना कितना अच्छा खिला-fedला हमारा बनकरके कि चावल का तयार हुआ है बिल्कुल चावल चिपके-चिपके नहीं हैं नहीं हमारे चावल ओबर कोर हैं यहाँ पर जो अमने चावल किए हैं तो डंती हैं हम खाने में में इस्तндर-कर रेगुलर हम अपने खाने में इस्त diffuse करHave लिया проблема इसको हमने इससे garnish कर लिया है वाव ये देखिए हमारा zira rice और इसी के साथ ये राजमे की सबजी देखने में ही बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रही है इसको देख कर किसके मुँँ में भला पानी नहीं आएगा साथ ही बहुत ही ज़्यादा healthy होता है राजमा हमारे लिए हमारे weight loss में भी काफी मददगार होता है क्योंकि इसमें भरपूर मातरा में protein होता है और इसको एग बार खा लेने के बाद बहुत देर तक हमें भूख नहीं लगती है इसमें भरा होता है भरपूर मातरा में calcium इसलिए यह हमारी हड़ियों को strong बनाता है छोटे बच्चों से लेकर बड़ों तक को यह सबजी जरूर खानी चाहिए जिस तरीके से मैंने बताई है इस वीडियो में इस तरीके से अगर आप बनाते हैं तो यह काफी healthy बनकर के तयार होगी दूसरा आपको पचने में काफी easily यह पच जाएगा तो इस combination को try करिए और मुझे comment करके बताना बिल्कुल भी मत बुलिएगा कि मेरी ये recipe आपको कैसी लगी लाइक और शेयर करें मेरे वीडियोज को मेरे चैनल इंडियन फूडी फूडी को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत बुलिएगा बेल आइकन जरूर दबा दिजेगा ताकि आने वाली वीडियोज की नोटिफिकेशन आपको जल से जल मिल सके थैंक्स फॉर वाचिंग